आप सारे लोग हैरियत से होंगे आज हम बात करेंगे पेजिस की शॉपफाय स्टोर या किसी भी स्टोर के अंदर आपने डिफरेंट पेजिस देखी होंगे जैसे अबाउट का पेज और इन तरह के पेजिस आपको डिफरेंट घजर आते हुगे तो इस तरह से क्रिएट करते हैं उनके उन्दर डिटा किस तरह से डालते हैं चले चलोगे देखते हैं लापॉप screen के फिरिक तो हम आचोके laptop screen के ओपर यहां पर देखें हमारे पास यह option है इसके अंदर हमारे पास option है pages का तो pages के अंदर अगर हम आएं तो यहां पर देखें सिर्फ only contact us का page है इसको मैं delete कर देता हूं और मैं अपना जो contact us का page है और new बनाओंगा यह जो भी pages तो कुछ इस तरह से नजर आने वाला है simple मैं यहां पर add page करूँगा और जो भी page का मैं नाम दूँगा let's suppose about us about us यहां पर मैं कुछ data डाल दूँगा store की about मैं यहां पर कुछ dummy data use कर रहा हूं ठीक है यहां पर मैं चाहूं तो कोई image भी यूज़ कर सकता हूं यहीं कर लेता हूं इसको मैं center में कर लेता हूं यहां से align center और इसको मैं save कर देता हूं तो यह हमारे एक default page बन गया इसमें page को अगर view करूं कुछ इस तरह से हमें यह नजर आएगा about us और हमारा पीज है राइट on the other end हम एक और page create करते हैं let's say contact us का तो मैं यहां पर click करूंगा और similarly contact us यहां पर कुछ text add करता हूं अब इस तरह के पेज के अंदर यहां पर देखें थीम template तो हम यहां पर चो है contact us का हमारा page यहां पर शो नहीं हो रहा यहां पर दिफ्रेंट templates आपको शो होंगी contact us वाली यह बाकी चीज़े तो यहां पर जो यह थीम की templates है न अगर आपका contact us वाला page है तो आप specifically contact us वाली template यहां से select कर लेंगे लेकिन यहां पर शो नहीं हो रही I don't know why क्योंकि यह free theme है या sorry paid theme है लेकिन एक low quality theme है तो इस वज़े से शायद यहां पर option नजर नहीं आ रहे तो मैं इसको एक बार publish कर देता हूं तो हमारे पास अगर हम यहां पर देखेंगे pages के अंदर आके तो हमारे दो pages publish हो चुके हैं तो इनके अंदर जो भी data हम देखना चाहें तो वो देख सकते हैं कुछ इस तरह से ठीक हमने basics है यहां पर add किया था और यहां पर contact us के details हम डाल सकते हैं यह जो कुछ भी है यह contact form भी डाल सकते हैं लेकिन contact form के लिए यहां पर इसके अंदर option available नहीं था आपकी case में हो सकता है तो यह इस तरह से काम करेगा तो मिलते हैं चाले नेक्स लेक्चर के अंदर और नेक्स लेक्चर के अंदर हम बात करेंगे menus या navigation के बाब तिल दन keep learning keep exploring Allah आपीश